हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR Saini KR education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बात करने वाले हैं alp के रिगार्डिंग। alp का जो है जॉब प्रोफाइल क्या रहता है, alp में जो करियर है वो आगे कहाँ तक जा सकता है, कहाँ तक अपन promotion ले सकते हैं, किस किस पोस्ट पर जा सकते हैं, सैलरी allowances क्या है, फैमिली लाइफ क्या रहने वाली है, ड्यूटी हाउस क्या है, alp जॉब की कुछ सच्चाई है वो मैं आप सभी लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही जो है sign on से sign off तक की जो कंप्लीट प्रोसेस होती है, loco pilot को क्या करना होता है, वो सारा कुछ इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों वह सब कुछ इस वीडियो में आपको मिलेगा जो आप जानना चाहते हो, a to z इन्फॉर्मेशन। मैं कुछ फोटोज़ के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। alp की जॉब प्रोफाइल और promotion वगैरह सारा कुछ वीडियो में आपको मिलने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि loco pilot बनते कैसे हैं, how to become a loco pilot in Indian railway. तो यहाँ पे rrb की एक भर्ती आती है RRB alp करके, जो कि अभी सी एन एक दो हज़ार चौबीस के नाम से नोटिफिकेशन आया होता, पाँच हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पे alp की, और उन्नीस फरवरी इसकी लास्ट डेट थी, फॉर्म इसमें फिलअप हो चुके हैं। तो इस तरह इसकी वैकेंसी आती है। इसकी तैयारी करने के लिए आपको जो है कुछ बुक्स वगैरह प्रेफर करनी होती है। तो देखिए यहाँ पे अगर railway के किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो जिसमें कि जीके पूछा जाता है, जनरल नॉलेज अगर पूछा जाता है, तो आप इस बुक को अप्रोच कर सकते हो। ये वन लीनियर अप्रोच है सामान्य ज्ञान की और बहुत ही बढ़िया किताब है, किरण पब्लिकेशन की बुक है, लेटेस्ट वर्जन है और एनसीईआरटी के जो नवीनतम पैटर्न पर आधारित है। इसमें आपको इन सभी टॉपिक पे इतिहास, आज़ादी के बाद भारत, भूगोल, सबके बारे में कंप्लीटली जानकारी मिलेगी। और वन लीनियर अप्रोच है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी आपको इसमें मिल जाएंगे। तो इस बुक को आप प्रिपेयर कर सकते हैं, ये आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी माध्यम से मिल जाएगी, किसी भी नियर बाय स्टोर से। और अगर आपको ऑनलाइन खरीदना है तो उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जो भर्ती आ रखी थी वो देख लीजिए एक बार। एक, इसमें ये alp की भर्ती आती है, डायरेक्ट loco pilot की भर्ती कभी भी नहीं आती है। लेवल टू की भर्ती है, उन्नीस हज़ार नौ सौ इसका ग्रेड पे बेसिक होता है। और मेडिकल स्टैंडर्ड सबसे खतरनाक वाला होता है इसका ए वन। railway के अंदर सबसे डेंजर अगर किसी मेडिकल स्टैंडर्ड होता है तो वो होता है आपका असिस्टेंट loco pilot का। उम्र अठारह अठारह से तीस है, लेकिन तीन साल का इसमें आपको वो छूट दी गई है। और यहाँ पे पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पदों के लिए पोस्ट आई है। अब देखिए दोस्तों, आगे अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस में loco pilot बनने के लिए आपको सी बी टी वन एग्जाम देना होगा, सी बी टी टू देना होगा और C B A T computer based aptitude test देना होगा। उसके बाद में आपका डी वी होगा, उसके बाद में आपका मेडिकल होगा। अगर सारी जगह आप फिट पाए जाते हो तो आप यहाँ पे loco pilot A L P assistant loco pilot बन जाओगे। सी बी ए टी में सारे जो फॉर्म भरे हैं वो लोग बैठेंगे। सी बी टी टू के लिए पंद्रह गुना छात्रों को क्वालिफाई किया जाएगा और सी बी ए टी के लिए आठ गुना छात्रों को क्वालिफाई किया जाएगा। और यहाँ से सी बी ए टी के बाद में फिर एक गुना छात्रों को लिया जाएगा। ऐसे करके आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे होगा। फाइनल सिलेक्शन होने के बाद में आपको भेज दिया जाएगा ट्रेनिंग सेंटर पे। और मेडिकल वगैरह में भी देखिए बहुत सारी चीज़ें आपकी चेक होती है, आंखें वगैरह हैं, आपके बॉडी के बहुत सारे पार्ट होते हैं, इंटरनल आउटरनल, वो सारे कुछ पार्ट यहाँ पे चेक होंगे। बीपी शुगर वगैरह, कलर विजन है, हाइड्रोसिल है, सारे कुछ यहाँ मेडिकल टेस्ट में आपके किए जाएंगे। मेडिकल के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा अगर आप लोग कहोगे तो डिटेल से। बाकी इसमें सारे कुछ टेस्ट आपके होने वाले हैं और बहुत ही थोड़ा टफ होता है loco pilot का मेडिकल।
सारे कुछ चीज़ें अगर आप फिट पाए जाते हो तो उसके बाद में भेज दिया जाता है आपको ट्रेनिंग सेंटर में। ट्रेनिंग सेंटर जो होता है अलग अलग जोन के अलग अलग हो सकते हैं या किसी एक ट्रेनिंग सेंटर में दो तीन जोन के भी लोगों का ट्रेनिंग यहाँ पे हो सकता है। तो विद्युत क्वेश्चन यानी कि जो आजकल एसी लोको आ रहे हैं, यानी कि इलेक्ट्रिक लोगो जो आ रहे हैं, उनका ट्रेनिंग थोड़ा अलग होता है, अलग इंस्टीट्यूट में होता है। और जनरली आपकी जो इनिशियल ट्रेनिंग होती है वो आपकी जेड I T में होती है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ एन डब्ल्यू आर की, तो इन लोगों की यहाँ पे जेड I T Udaipur में ट्रेनिंग होती है loco pilot की, जो कि लगभग चार महीने ट्रेनिंग आपकी चलेगी। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में ट्रेनिंग में आपको पास होना जरूरी होगा, कंपलसरी है। पास नहीं होगे तो दोबारा से आपको फिर से ट्रेनिंग करनी होगी। देन उसके बाद में आपको अगर ट्रेनिंग पास कर लेते हो तो आपको फिर भेज दिया जाएगा आपको वापस हेडक्वार्टर, और वहाँ पे आपको जो है लॉबी अलॉट कर दी जाएगी। लॉबी अलॉट क्या होता है दोस्तों, लॉबी को थोड़ा डिटेल समझेंगे। लॉबी एक तरह से आपके गार्ड का और loco pilot का एक तरह से हेडक्वार्टर होता है। सपोज that जैसे कि बीकानेर डिवीजन के अंदर मैं बात करूँ, दो तीन लॉबी है, हर डिवीजन में आपको दो तीन लॉबी है, किसी में कम ज़्यादा पे लॉबी मिल जाती है। तो बीकानेर डिवीजन के अंदर मैं बात करूँ, एक तो बीकानेर खुद में लॉबी है, एक हनुमानगढ़ में लॉबी है। तो मान लेते हैं सपोज that आपको जो है हनुमानगढ़ लॉबी यहाँ पे मिल जाती है। हनुमानगढ़ लॉबी का मतलब हो गया कि आपका वो हेडक्वार्टर हो गया, आपको वहीं रहना है और इस लॉबी के अंदर नहीं रहना, ये आपका हेडक्वार्टर है, यहीं पे आपको क्वार्टर वगैरह मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आपको रूम वगैरह लेके यहाँ पे रहना होगा। यहाँ से यहाँ से ही आपकी ड्यूटी वगैरह लगेगी कि आपको कौन सी ट्रेन लेके जानी है, कौन सी कहाँ पे कौन सा डेस्टिनेशन जाना है, ड्यूटी आपकी जो लगेगी यहीं से लगेगी। एक तरह से आपका ये हेडक्वार्टर हो जाता है loco pilot और लॉबी का। ये सब लोगों को अलर्ट होती है। और आप, आप कहोगे कि सर चेंज भी होती है, तो बिल्कुल ही चेंज होती रहती है। आप ट्रांसफर भी ले सकते हो, किसी और लॉबी के लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हो, तो आपका आराम से ईजिली यहाँ पे ट्रांसफर भी हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लॉबी अलॉट होने के बाद में यहीं से आपकी ड्यूटियाँ वगैरह लगना रहती है। ड्यूटी लगने से पहले आपको यहाँ पे एल आर दिया जाता है। एल आर का मतलब जो आपको जिस सेक्शन में आपको ड्यूटी कराई जाएगी उसका लर्निंग दी जाएगी तीन चार दिन की, और ड्यूटी वगैरह ट्रेन में आपको भेजा जाएगा, इंजन में आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ पे सिग्नल पड़ रहे हैं, कहाँ पे गेट पड़ रहे हैं, कहाँ पे स्टेशन पड़ रहे हैं, किस डायरेक्शन पड़ रहे हैं और कितनी किमी की जो है इसकी स्पीड रहती है ट्रेन के सेक्शन में। ये सारी कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर नोट कर लेनी होती है और सीखनी होती है तीन चार दिन के अंदर। और नाइट में भी आपकी जो है जो है लर्निंग दी जाती है। उसके बाद में आपको जो है एलपी के रूप में ड्यूटी करवाई जाती है। तो ड्यूटी करवाने से पहले आपको यहाँ पे जो लॉबी मैंने बताई थी उस लॉबी से ही आपकी ड्यूटी लगती है कि आपको इस ट्रेन में ड्यूटी करनी है एलपी के रूप में। तो वहाँ सबसे पहले आपको यह sign on करना होगा, इन ड्यूटी ऑन करनी होगी, यहीं से आपकी ड्यूटी ऑन हो जाती है। sign on करने के बाद में आपका जो है यहाँ पे ब्रेथलाइजर टेस्ट होता है। यह ब्रेथलाइजर टेस्ट जो होता है ये सी एम एस पे होता है, और ये सी एम एस जो है कई जगह लॉबी के अंदर ही रखा होता है और कई जगह स्टेशन पे रखा होता है। जैसे कि मैं बात करूँ जिस जंक्शन वगैरह पे, तो वहाँ पे लॉबी जंक्शन पे होती है, तो वहीं पे sign on off करोगे। और या फिर जो कई बार कई जगह रनिंग रूम होते हैं तो रनिंग रूम में सी एम एस मशीन नहीं होती है तो स्टेशन पे होती है। जैसे गंगानगर की मैं बात करूँ, रनिंग रूम में ये सी एम एस नहीं है, तो आपको जो स्टेशन पे आके ये सारे कुछ ब्रेथलाइजर टेस्ट वगैरह करना होता है। ब्रेथलाइजर टेस्ट क्या होता है दोस्तों, एक तरह से एल्कोहल की जाँच होती है। loco pilot जो है या असिस्टेंट loco pilot है, कहीं एल्कोहलिक मतलब शराब पिया हुआ नहीं हो, तो इससे इनका टेस्ट हो जाता है ब्रेथलाइजर टेस्ट। यहीं पे इनका जो वापस से डिटेल करेंगे, सारे कुछ डिटेल जानेंगे, और ऑनलाइन इनका जो है इसी सिस्टम पे इनके खुद की जो आईडी होती है उसी पे सीएमएस पे अपनी ऑन करेंगे ड्यूटी, और देन ये गाड़ी पे पहुंच जाएंगे। गाड़ी पहुंचने के बाद में असिस्टेंट loco pilot का क्या काम होता है, असिस्टेंट loco pilot का सबसे पहला काम होता है कि वो लोको को पूरी तरह से चेक करेगा, यानी यहाँ पे जो कपलिंग वगैरह है उसमें कोई हैंडल वगैरह गायब तो नहीं है, टूटा हुआ नहीं है, किसी भी टाइप का कोई बोल्ट स्प्रिंग वगैरह सारे कुछ a to z यहाँ पे लोको को ये चेक करेगा जितना फास्टली कर सकता है। और देखिए यहाँ पे लोको के अंदर देखा गया तेल कितना है, है ना, अगर कोई डीजल लोको हो तो तेल कितना है। और इसकी जो सर्विस बुक होती है उसमें भी देखा जाता है कि लोको में कोई कमी तो नहीं है। अगर कोई कमी दिख जाती है इनको तो फिर जो लेके आए इस लोको को पहले उनसे ये चार्ज डायरी जो एक होती है, लोको डायरी इसको बोलते हैं, इस लोको के अंदर ही होती है। और उस बुक में सारी इस लोको के बारे में पर्टिकुलर चीज़ें लिखी होती है कि इस लोको में क्या क्या खास बातें हैं, ये कैसे स्टार्ट होगा, इसको कैसे लाना है, इसमें क्या मिस्टेक हो जाए तो क्या करना होगा। ऐसी हर लोको की अपनी खुद की विशेषता होती है और लो, आपकी लोगो बुक होती है, उसमें सारा कुछ मेंशन होता है। तो alp को यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है लोको को चेक करना, सबसे इंपॉर्टेंट काम है alp का। तो लोको को चेक करने के बाद में क्या होगा, और ये सारे कुछ बक्से वगैरह चेक करेंगे। ये बक्सा जो है loco pilot को मिलता है, असिस्टेंट loco pilot के लिए बक्सा नहीं होता है। और ये बक्सा आपने देखा भी होगा जंक्शन वगैरह पड़ा होता है, तो इसमें ये चीज़ें होती है, बैटरी वगैरह होती है, ये अपनी जी एंड एस आर वगैरह railway बुक होती है, एक crew और बैटरी फ्लैग वगैरह सारा कुछ होता है। तो इनको भी देख लेगा ट्रेन, जो ट्रेन मैनेजर और आपका loco pilot को ही मिलता है। तो ये रखा गया है नहीं रखा गया है इंजन में, जिस इंजन में उनको ड्यूटी है, तो ये इंश्योर करना है। इसके बाद में ये चल पड़ते हैं, जब इनको सिग्नल का वेट होता है, सिग्नल मिलते ही ये ट्रेन लेके चल पड़ते हैं। अब देखिए रास्ते में इनको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती है। ये यहाँ पे स्टेशन पे जब पहुँचते हैं, जब ऑन करने सी एम एस के ऊपर, तो वहाँ पे क्या इनको क्वेश्चन ऑर्डर भी जारी किया जाता है। क्वेश्चन ऑर्डर सतर्कता आदेश होता है कि किस किलोमीटर पे आपको किस स्पीड से गाड़ी को चलाना है, क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा कई बार ट्रेन चलते चलते स्लो हो जाती है, तो उसमें क्या होता है वहाँ पे क्वेश्चन लगा होता है। क्वेश्चन का मतलब हो जाता है कि उस पर्टिकुलर किलोमीटर के अंदर ये पटरी वीक है या कोई काम चल रहा है, तो वहाँ पे थ्री जीरो का क्वेश्चन लगा दिया जाता है। तो इन सबको यहाँ पे loco pilot को फॉलो करना होता है। और साथ ही जो ये सिग्नल है इनका विशेष तौर से ध्यान रखना होता है, इनको ओवरशूट नहीं करना होता है, नहीं तो जो बहुत बड़ी पनिशमेंट loco pilot को मिलती है। इसके बाद में ये सारे कुछ इंडिकेशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आपको ट्रेनिंग में इन सबका मतलब सिखा दिया जाएगा। तो इनका भी आपको फॉलो करना है, इनका पालन करना है। और साथ ही जो है स्टेशन मास्टर या जो पॉइंट्समैन वगैरह ऑल राइट सिग्नल मिलाते हैं, जब हर स्टेशन से आप जाते हो तो ऑल राइट सिग्नल मिल जाता है। स्टेशन मास्टर ग्रीन झंडी दिखा के तो आपको भी ग्रीन झंडी यहाँ पे दिखा के ऑल राइट सिग्नल मिलाना होगा और देन आपको पास करते जाना है। अगर गाड़ी में किसी टाइप की कोई समस्या नजर आती है स्टेशन मास्टर को तो रेड फ्लैग दिखाएगा और रेड फ्लैग दिखाने के बाद में आपको गाड़ी रोक लेनी है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे ड्यूटी करते जाना है। और दोस्तों जब आप अपनी गाड़ी को जो है डेस्टिनेशन तक पहुंचा देते हो तो उसके बाद में आपको रनिंग रूम में रेस्ट करने के लिए दिया जाता है। तो रनिंग रूम में सारी कुछ फैसिलिटीज होती है, एसी वाले रूम होते हैं, कुक आपको मिलेगा, राशन वगैरह आपका खुद का होगा। वहाँ पे रेस्ट जो है वो आपको ड्यूटी के ऊपर डिपेंड करेगा कि कितनी ड्यूटी आप करके आओगे, उस हिसाब से वहाँ पे रेस्ट दिया जाएगा। देखिए अगर आपकी जो ड्यूटी अगर आपने आठ घंटे से कम यहाँ पे ड्यूटी की है तो आपको इसमें छः घंटे का रेस्ट मिलेगा, और अगर आपने आठ घंटे से ज़्यादा ड्यूटी की है तो यहाँ पे आठ से बारह घंटे का आपको रेस्ट यहाँ पे मिले जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे रेस्ट कंप्लीट होने के बाद दूसरी गाड़ी में आपको ड्यूटी लगा दी जाएगी। देखिए दोस्तों, करियर की बात करते हैं, loco pilot के अंदर promotion की बात करते हैं, जो कि यहाँ पे सबसे पहले आप जो भर्ती होते हो वो होते हो असिस्टेंट loco pilot पे, जो कि उन्नीस सौ जीपी की जॉब है। उसके दो या तीन साल बाद में आपको जो है सीनियर एलपी बना दिया जाता है, जो कि चौबीस सौ ग्रेड की जॉब है। सीनियर एलपी से आपको जो है loco pilot centre LPS की एक पोस्ट होती है, वो बना दिया जाता है, वो भी चौबीस सौ ग्रेड की ही पोस्ट होती है। बस इसका जो है एक promotion ऐसा होता है कि इससे थोड़ा सा आगे की स्टेप का ये जॉब होता है। एलपीएस से फिर आपको loco pilot बना देते हैं। loco pilot गुड्स आप सबसे पहले बनते हो, मालगाड़ी के loco pilot आप बन जाते हो। इसमें ये लेवल सिक्स की पोस्ट है, बयालीस सौ ग्रेड की जॉब है, पैंतीस हज़ार चार सौ आपका इसमें बेसिक रहता है। loco pilot गुड्स बनने के बाद में आपको यहाँ पे जैसे कि पाँच से सात साल या कहीं पे दस साल भी लग जाते हैं, loco pilot पैसेंजर बना दिया जाता है। तो loco pilot एलपीपी बना दिया जाएगा, loco pilot पैसेंजर, तो पैसेंजर गाड़ियाँ जो होती है आपकी लोकल वाली वो चलाने लग जाओगे। loco pilot पैसेंजर बनने के बाद में फिर से कुछ पाँच दस सालों बाद में आपको फिर loco pilot जो है मेल एक्सप्रेस का बना दिया जाएगा, फिर आपको सुपर फास्ट वगैरह, तो ऐसे आपके promotion होते रहते हैं। और आपको जो है इनके लिए कोई एग्जाम नहीं देना होता है। बयालीस सौ ग्रेड में ये सारी आगे की जो promotion है ये बयालीस सौ ग्रेड में है, बयालीस सौ ग्रेड पे इनका लास्ट promotion है। डिपार्टमेंटल एग्जाम देके भी आप कुछ पोस्टों पर जा सकते हो, जैसे कि पावर कंट्रोलर जो कि आपके लोको वगैरह का जो है सारा कुछ मैनेजमेंट करता है, जो कि अपने हेडक्वार्टर में बैठता है, जो बीकानेर डिवीजन का बीकानेर बैठता है, जयपुर डिवीजन का जयपुर में बैठता है। crew कंट्रोल भी होता है, जो कि आपने लॉबी के अंदर आपकी ड्यूटी वगैरह लगाता है सारे कुछ, वो आपको crew कंट्रोलर होता है। और लोको फोरमैन जो होता है लोको सुपरवाइजर होता है। तो इस तरह से आपका promotion होता है। और अगर आप गजेटेड पोस्ट पे अगर जाना चाहते हो ए एम ई और एम ई की पोस्ट पे, तो उस पर आपको उसके लिए आपको डिपार्टमेंट एग्जाम देना होगा, इंटरव्यू वगैरह सारा कुछ होता है। उसके बाद में एम ई बन जाओगे, एम ई के बाद में डी एम ई और उसके बाद में सीनियर डी एम ई आपके promotion हो जाते हैं। तो ये इसमें promotion है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे जब आप रनिंग रूम से ड्यूटी करते हो वापस अपने हेडक्वार्टर जाते हो, जैसे कि आप हनुमानगढ़ आपकी लॉबी थी और लॉबी से आप काम करते हुए मान लेते हैं कि कहीं चूरू आए और चूरू से फिर आप अपनी वापस लॉबी पे जा रहे हो, तो वापस जब आप लॉबी पहुंचते हो तो वहाँ पे आपको सोलह घंटे का कम से कम रेस्ट दिया जाता है। कम से कम यानी सोलह घंटे तक आपकी कोई ड्यूटी नहीं रहती है। सोलह घंटे के बाद में कभी भी आपको यहाँ पे ड्यूटी लगा देती है, सत्रहवें घंटे में लग जाए, अठारहवें घंटे में लग जाए, तो वहाँ पर आपकी ड्यूटी लग सकती है। कभी कभी बीस घंटे हो जाते हैं जब गाड़ियाँ कम होती है और crew ज़्यादा होता है स्पेयर में, तो इस हिसाब से सोलह घंटे कम से कम आपको रेस्ट दिया जाता है। सप्ताह में आपको यहाँ पे एक तीस घंटे का रेस्ट मिलेगा। सात से दस दिन की ड्यूटी जब हो जाएगी, सात आठ दिन की, तो उसके दौरान आपको एक तीस घंटे का जो है एक रेस्ट मिलेगा आपके हेडक्वार्टर पे। तो वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे आपको देखनी पड़ेगी। और ड्यूटी जो होती है दोस्तों, इसमें थोड़ी सी अनशेड्यूल्ड ड्यूटी होती है, वो भी इसमें वीडियो में बात करूँगा। और सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं अपन जो सैलरी, सैलरी क्या रहती है loco pilot की। तो देखिए इनिशियल जो सैलरी होती है आपका इनिशियल उन्नीस हज़ार नौ सौ जो बेसिक होता है, फिफ्टी परसेंट आपका डीए है, लेकिन जो loco pilot और गार्ड है इनको बेसिक के तीस परसेंट एक्स्ट्रा मेड करके फिर इनको allowances मिलते हैं, तो इनका डीए वगैरह एचआरए वगैरह की रेट थोड़ी यहाँ पे बढ़ जाती है। तो फिर भी ओवरऑल मैं बात करूँ तो पचपन से साठ हज़ार के करीब जो है यहाँ पे आराम से असिस्टेंट loco pilot की इनिशियल सैलरी मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों जैसे कि आप loco pilot गुड्स बन जाओगे, जैसे कि ये भाई है loco pilot गुड्स है, तो इनकी जो सैलरी है लाख रुपए प्लस आने लग जाती है। और इनका बेसिक जो होता है पैंतीस हज़ार चार सौ होता है इनिशियल, तो इनका एक यहाँ पे promotion सॉरी इंक्रीमेंट लग चुका है, तो इसलिए इनका सैंतीस हज़ार छः सौ बयासी का है। और अब जो है इनकी सैलरी एक लाख प्लस आने लग जाती है। इसी बात जैसे जैसे आप सीनियर होते जाओगे, जैसे कि loco pilot मेल एक्सप्रेस है और भी आगे बढ़ते जाओगे तो आपको यहाँ पे सैलरी लाखों में होती जाएगी। तो ये जो है सैलरी बहुत अच्छी खासी होती है। इस जॉब की कुछ प्रोस एंड कॉन्स भी है। देखिए फ़ायदे तो ये हैं कि आप बेरोजगार नहीं रहते हो, अच्छा खासा पेमेंट आपको मिलता है, फैमिली लाइफ आपकी ठीक ठाक रहती है, सोशल रिस्पेक्ट आपको मिलती है बढ़िया। तो ये कुछ फ़ायदे हैं इसके, लेकिन कौन से इसके कुछ नुकसान भी है। देखिए सबसे बड़ा नुकसान तो यही है कि आपकी जो तीन सौ पैंसठ दिन ड्यूटी होती है, ऐसा नहीं कि होली दिवाली कभी आपकी छुट्टी मार ली, बच्चे का बर्थडे है तो शाम कुछ ड्यूटी नहीं जाना, आपकी ड्यूटी लगी तो आपको ड्यूटी जाना पड़ेगा। ड्यूटी आवर्स की बात करूँ तो यहाँ पे कोई फिक्स नहीं है, वैसे नौ घंटे की ड्यूटी बताते हैं, लेकिन जनरली वो दस बारह तेरह घंटा और कभी कभी इमरजेंसी होती है तो सोलह सोलह घंटे भी आपको ड्यूटी करनी होती है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको आठ आठ दस दस घंटे बारह बारह घंटे तक एक लोको में सिटिंग जॉब करनी होती है, तो कई सारी बीमारियाँ आपको हो जाती है, डायबिटीज़ शुगर वगैरह कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखना पड़ता है। और साथ ही जो है लोको वाइब्रेट करता है चलते टाइम, या फिर इलेक्ट्रिक लोको होता है तो आपकी जो इलेक्ट्रिक वेकेशन की जो वेव वगैरह होती है उनसे भी आपकी बॉडी को काफ़ी नुकसान यहाँ पे देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप कोई भी प्रोग्राम ज़्यादा सही तरीके से सेट नहीं कर सकते, तो ये सारा कुछ चीज़ें हैं आपको loco pilot गुड्स में जब तक हो तब तक ये चीज़ें आपको फेस करनी होगी। उसके बाद में loco pilot पैसेंजर बन जाते हो, मेल एक्सप्रेस बन जाते हो, गुड्स गार्ड और भी जैसे कि सुपर फास्ट के बन जाते हो loco pilot, तो फिर आपको ये समस्या नहीं देखनी पड़ती। वहाँ पे आपको पता होता है कि मेरे को कौन सी गाड़ी लेके जानी है और उनकी जो है ड्यूटी फिक्स होती है, सात घंटे आठ घंटे नौ घंटे में वो गाड़ी जितनी देर में पहुँच जाती है। लेकिन loco pilot गुड्स में जब होते हो तो इसका कोई फिक्स शेड्यूल नहीं होता है, क्योंकि पीछे से गाड़ियाँ निकालते जाते हैं और इसको साइड में करते जाते हैं। तो इस, इसलिए loco pilot गुड्स में अगर आपकी ड्यूटी है तो बहुत टाइम यहाँ पे लग जाता है। गुड्स को कई बार एक एक, एक स्टेशन दो दो तीन तीन घंटे रोक लिया जाता है। तो और साथ ही दोस्तों यहाँ पे एक नुकसान ये भी है कि आपको हर तरह के नेचर से अपने आप को यहाँ पे एडजस्ट करना है। सर्दी गर्मी बरसात कोई सा भी मौसम हो, रात के एक बज रहे हैं, दो बज रहे हैं, तीन बज रहे हैं, कभी भी आपकी ड्यूटी लग सकती है। उस हिसाब से आपको यहाँ पे प्रिपेयर रहना होगा मेंटली। और नेचर के विरुद्ध काम होता है, जैसे कि रात में जगना, कब सो रहे हो नहीं सो रहे हो, अनशेड्यूल जॉब है, एकदम बाहर का खाना, रनिंग रूम वगैरह, ये सारे कुछ जो है रनिंग की ड्यूटी है। तो इस हिसाब से थोड़ी सी जो है यहाँ पे आपकी हेल्थ इश्यूज यहाँ पे बढ़ जाते हैं। और कोई भी आप जो है यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे फेस करना होगा, जैसे कि कहीं नई नई जगह रह जाए तो पानी की भी समस्या रहती है, कहीं पानी किस टाइप का मिल रहा है, कहीं भी पानी किस टाइप का मिल रहा है। तो शुरू शुरू में समस्या आती है, लेकिन धीरे धीरे आप इसमें हैबिचुअल हो जाओगे और बॉडी आपकी उसी अकॉर्डिंग हो जाएगी। तो ये कुछ नुकसान है। फिर भी जो है अगर ओवरऑल बात करें तो यहाँ पे पेमेंट वगैरह बहुत अच्छा खासा मिलता है। तो इस जॉब का किसी का dream सपना जॉब है, है तो वो इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा और railway का जो है पार्ट बनिएगा। तो ये सारी कुछ जानकारी थी loco pilot के ऊपर, मैंने आपको देने की कोशिश की है। फिर भी आपके मन में किसी टाइप का अगर कोई डाउट रह गया तो आप कमेंट जरूर करें, मैं पर्सनल रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और देखिए दोस्तों यहाँ पे allowances की बात हो गई, ड्यूटी आवर्स और sign on off प्रक्रिया मैंने बताई दी, promotion हो गया, जो प्रोफाइल आपको बताई दी है, ये सारी चीज़ों पे मैंने a to z बात की है। पास पीटीओ वगैरह सारा मेडिकल फैसिलिटीज़ आपको सारी कुछ मिलेगी और एच आर ए वगैरह मिलेगा, सारे कुछ allowances मिलेंगे। तो ये सारी कुछ जानकारी थी loco pilot के ऊपर। Thank you.